आज हम ऐसा आलू परोठा बनाएँगे जो आपने कभी भी नहीं बनाया होगा। जनरली हम आटा गूँथ के आलू का मसाला अलग से बनाते हैं, लेकिन आज मैं नए तरीके से बनाऊँगी। इसको बेलने की भी ज़रूरत नहीं है, फिर भी ये आलू परोठा बहुत ही अच्छा बनेगा। सेम टू सेम टेस्ट आएगा, जैसे हम बनाते वैसे ही टेस्ट आएगा। कैसे बनाते हैं वो मैं दिखाऊँगी आपको, सारी ट्रिक के साथ बताऊँगी। ऐसे आलू परोठा अगर आपको बनाना है तो पूरा वीडियो आप स्किप किए बिना देखना। Yummycook में आपका स्वागत है। मैं हूँ छाया, वीडियो स्टार्ट करते हैं, पूरा एंड तक देखना। आज हम दो आलू से ही आलू पराठा बनाएंगे। मैंने इसको बॉईल कर दिया था और इसके छिलके निकाल दिए हैं। बड़ी वाली कद्दूकस कर दूंगी मैं, तो यहाँ पे मैंने कद्दूकस करने के लिए ले लिया है। इसको हम कद्दूकस कर लेंगे ताकि एकदम बढ़िया से ये बनेगा। तो इसको कद्दूकस ही करना है, आपको हाथ से मैश नहीं करना है। तो ये मैंने कद्दूकस कर दिया है। अभी इसको हम साइड पे रखेंगे और इसके लिए हम आटा एक लेंगे। तो यहाँ पे मैं दो कप गेहूं का आटा ले लूँगी। उसके साथ मैं तीन से चार चम्मच बेसन ले लूँगी ताकि एकदम क्रिस्पी और अच्छा बनेगा। थोड़ा सा ओरेगानो डालेंगे, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे, नमक टेस्ट के हिसाब से डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी मैं हल्दी डाल दूँगी ताकि एकदम बढ़िया टेस्ट आएगा। इसके बाद जब हमने आलू को कद्दूकस करा था वो ले लेंगे। इसको अच्छे से पानी डाल के हमको मिक्स करना है। तो फ्रेंड्स, एकदम नया तरीका है और आप इसको कैसे बनाओगे वो मैंने आपको दिखाया, लेकिन इसको कैसे हम पकाएंगे वो भी एक नया तरीका है जिससे आपके आलू पराठा फटेगा भी नहीं और एकदम बढ़िया टेस्टी बनेगा। तो ये आप मिक्स करते जाओगे, बीच में हम पानी डालते जाएंगे। तो इसका हमको एक अच्छा सा गोल बनाना है, बहुत ठीक भी नहीं, बहुत नरम नहीं, ऐसा हम गोल बनाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आप मेरी चैनल पर नए हो और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहेगी। और हाँ, मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलना। काफ़ी लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन लाइक करना भूल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, एक लाइक से आप कर सकते हो मेरे को। तो यहाँ पे मैंने पानी डाल के ऐड करके अच्छे से मिक्स कर दिया है। ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो अभी और पानी जाएगा इसमें। तो ये एकदम बढ़िया से मैंने गोल रेडी कर दिया है। ऐसा ही ठीक हमको चाहिए तो ऐसे ही हमको रखना है। इसके बाद इसको हम पाँच से दस मिनट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैं एक ढक्कन ढक के रख दूँगी और दस मिनट तक हम इसको छोड़ देंगे। इसके बाद इसको खोल के हम देखेंगे तो ये एकदम बढ़िया से रेडी हो गया है। अभी इसको अच्छे से हम घुमा देंगे वापस और इसके बाद यहाँ पे हम निर्लेप तवा लेंगे, उसमें हम थोड़ा सा बटर डालेंगे।
इसको हम थोड़ा फैला देंगे। तो यहाँ पे मैं इसको फैला दूँगी। तो यहाँ पे मैं पीछे की मदद से इसको घुमा दूँगी ताकि अच्छे से सब जगह पे ये फैल जाएगा। तो वैसे ही हमको करना है। इसके बाद हम इसका बैटर लेंगे। तो यहाँ पे मैं डेढ़ स्पून ले लूँगी। तो वैसे ही हम बिछा देंगे इसको। तो यहाँ पे हमको फैलाना नहीं है, उसको डाल के हमको थोड़ा सा प्रेस करना है। बहुत पतला भी नहीं, बहुत गाढ़ा भी नहीं, ऐसा हमको ये बनाना है। तो ये मैंने बिछा दिया है। इसके बाद इसको थोड़ा पकाएंगे। उसके बाद इसके अंदर हम बटर डाल देंगे। तो ऊपर से एक स्पून हम बटर डाल देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऊपर से बहुत अच्छा पक गया है। अभी इसको हम थोड़ा सा घुमा देंगे। तो ये कच्चा नहीं रहना चाहिए, तब तक हम इसको पकाएंगे धीरे आंच पे। बाद में इसको पलटा देंगे। तो यहाँ पे ये रेडी हो गया है। दूसरी साइड भी मैंने पलटा दिया है और एकदम बढ़िया से ये हमारा आलू पराठा बनके रेडी हो गया है। तो मैं सारे ऐसे ही बना के रेडी कर दूँगी। तो यहाँ पे मैं आपको एक दिखाऊंगी कि कितना सॉफ्ट ऐसा हमारा ये आलू पराठा बनता है। तो इसको मैं फोल्ड करके आपको दिखाऊंगी। तो वैसा ही हमारा आलू पराठा बनेगा। तो सारे मैं ऐसे ही रेडी करके दे दूँगी। तो कभी हमको ऐसे जल्दी है और आलू पराठा बनाना है तो ये बच्चे को लंच में आप दे सकते हो, डिनर में भी आपको बनाना है तो ये फटाक से बना सकते हो फ्रेंड्स। तो एकदम बढ़िया और टेस्टी एकदम सिंपल तरीके से मैंने आज आपको आलू पराठा दिखाया है। बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनेगा, आप ज़रूर से एक बार ट्राई करना। यम्मी टेस्टी ऐसा हमारा ये आलू परोठा रेडी हो गया है। आप भी एक बार बनाओगे तो मेरे को कमेंट करना कि आपके आलू परोठे कैसे बने हैं। Thank you for watching. Bye bye, take care.